हेलो दोस्तों, मैं हूं सुरेंद्र कुमार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel a pair of knowledge में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम पढ़ रहे हैं chapter थ्री, chapter थ्री अध्याय थ्री, अध्याय तीन, जिसका नाम है pair of linear equations in two variables, जिसे हम हिंदी में दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म कहते हैं। ठीक है, इसमें हम सॉल्व कर रहे हैं प्रश्नावली 3.1। इसमें दोस्तों हम प्रश्नावली 3.1 को हल कर रहे हैं। इसमें लगभग पहले पहले वाले क्वेश्चन में जो पहला प्रश्न था उसमें चार सवाल दिए गए थे, जिसे हमने सॉल्व कर लिया है। और उन सब वीडियो की जो है लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप वहां से जाके पढ़ सकते हैं। अब इसके बाद हम सॉल्व कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर दो, जिसमें हम दूसरे सवाल को सॉल्व कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर दो में हम पहले वाले सवाल को सॉल्व कर रहे हैं। उस वीडियो को भी लिंक इसके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इस वीडियो के उसमें वहाँ वहाँ से आप जाके पढ़ सकते हैं। सवाल क्या है हमारे यहाँ पे हम देख लेते हैं। निम्न रैखिक समीकरणों के युग्म को प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिए। अब यहाँ पे दोस्तों देखेंगे हम प्रतिस्थापन, प्रति का मतलब दूसरा, स्थान का मतलब जगह, मतलब कि दोस्तों दूसरे के जगह पर दूसरे का मान रख के, मतलब एक एक दूसरे के जगह एक दूसरे का मान रख के ही प्रतिस्थापन विधि को हल किया जाता है, क्योंकि इसका मतलब ही होता है प्रति के स्थान मतलब दूसरे के स्थान पर दूसरे का मान रख के सॉल्व करना। तो यहाँ पे सवाल नंबर दो हमारा क्या है, सात एक्स माइनस चार वाई बराबर तीन, ये हमारा समीकरण नंबर एक है। ठीक है, हमने इसे समीकरण नंबर एक माना है। और दूसरा हमारा एक्स प्लस टू वाई बराबर तीन, ये हमारा समीकरण नंबर दो है। ठीक, हमने एक और समीकरण दो को मान लिया है। अब यहाँ पे हम देखेंगे सबसे छोटा वाला समीकरण कौन सा है, ये हमारा बड़ा है, सात एक्स माइनस चार वाई बराबर तीन बड़ा है, और यहाँ पे दूसरा समीकरण थोड़ा छोटा है, एक्स प्लस टू वाई बराबर थ्री है। तो यहाँ पे हम साल्व लिखेंगे, हल करेंगे। ठीक है, यहाँ से हम चलेंगे, देखते हैं, यहाँ से हम साल्व, यहाँ से चलेंगे समीकरण दो से, यहाँ पे चलेंगे। ठीक है, समीकरण दो से, ठीक, हम समीकरण दो से स्टार्ट करेंगे। समीकरण दो हमारा ये रहा। ठीक, लिखेंगे पहले समीकरण दो, एक्स प्लस टू वाई बराबर कितना है, थ्री है। ठीक है, अब हम इसे पिछली विधियों पिछली विधियों की तरह हम इसे भी पक्षांतर कर लेंगे, x का मान निकालेंगे जिस तरह से हमने पहले किया। तो यहाँ पे निकालेंगे x, उसके बाद यहाँ पे x बराबर हो जाएगा, ये हमारा तीन है तो तीन, उसके बाद प्लस टू वाई है बराबर किस तरफ जाएगा, माइनस टू वाई हो जाएगा, ठीक, इस तरह से। अब यहाँ पे x बराबर हमें क्या मिल गया, x बराबर हमें मिल गया थ्री माइनस टू वाई, ठीक है। अब हम इस x का मान इस समीकरण एक में रखेंगे, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे x का मान समीकरण एक में रखने पर, अब इसका हम मान समीकरण x का मान समीकरण किसमें रखेंगे, इस x का मान समीकरण एक में रखेंगे, ठीक है। समीकरण एक हमारा ये वाला है, ठीक, तो लिख लेते हैं हम इसे सात एक्स माइनस चार वाई बराबर तीन, ठीक है। अब यहाँ हम इस x की वैल्यू को इसमें रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए लिखते हैं सात एक्स का वैल्यू कितना है, तीन माइनस दो वाई, तो यहाँ लिखेंगे कोष्टक में तीन माइनस दो वाई, फिर कोष्टक वन, फिर माइनस चार वाई है तो माइनस चार वाई बराबर तीन, ठीक। अब इस सात का इसके अंदर गुणा कर देंगे, ठीक है। सात का जो है कोष्टक के अंदर जो संख्या है हमारे उसमें गुणा कर देंगे, ठीक है। चलिए गुणा करते हैं, सात का तीन में गुणा करेंगे, सात त्रिके इक्कीस, उसके बाद माइनस के बीच में तो माइनस लिख देंगे, सात का दो वाई में गुणा करेंगे तो सात दूने चौदह, वाई है साथ में तो वाई भी, उसके बाद कोष्टक टूट गया हमारा तो माइनस चार वाई ऐसे ही लिख देंगे और उसके बाद बराबर तीन, ठीक। अब यहाँ पे बीजी गुणांक और अंकी गुणांक को जोड़ घटा लेंगे, यहाँ पे माइनस चौदह वाई और माइनस चार वाई, तो कितना हो जाएगा, हम जानते हैं दोस्तों माइनस माइनस बराबर माइनस ही होता है, पर संख्याएं क्या है, चिन्ह तो माइनस का ही रहता है पर संख्याएं जुड़ जाती हैं, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे माइनस चौदह और चार कितना, माइनस चौदह वाई और माइनस चार वाई बराबर कितना होगा, चौदह और चार अट्ठारह वाई, माइनस अट्ठारह वाई, उसके बाद बराबर ये हमारा तीन है तो तीन, उसके बाद अब ये प्लस इक्कीस से जो बराबर के इस तरफ जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस इक्कीस हो जाएगा, तो माइनस इक्कीस, ठीक है। फिर चलते हैं यहाँ पे देखेंगे माइनस अट्ठारह वाई तो ऐसे ही लिख लेते हैं माइनस अट्ठारह वाई बराबर, अब यहाँ पे इक्कीस में से तीन को घटा दे के देते हैं तो एक दो जो है इसको एक उधार दे के यहाँ हो जाएगा दस, दस और एक ग्यारह में से तीन गए कितना हो जाएगा आठ, ठीक है।
आठ तीन ग्यारह, आठ बचेगा। अब यहाँ दो में से दो यहाँ से एक दे दिया है इसको, तो यहाँ एक बचा अट्ठारह आ गया। कौन सी संख्या का चिन्ह ज़्यादा है, माइनस का, तो माइनस यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, अट्ठारह जो है y का गुणांक है, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे y बराबर क्या हो जाएगा, अट्ठारह बटे अट्ठारह, क्योंकि अठारह का अठारह, अठारह का अठारह, तो y बराबर हमें क्या मिल गया दोस्तों, <clears throat> यहाँ पे y बराबर एक मिला, ठीक। Y बराबर हमें क्या मिल गया, एक मिल गया, ठीक। ये हमारा y का मान है, ठीक। अब हम इसी तरह से किसका मान निकालेंगे, x का मान निकालेंगे, ठीक। तो यहाँ पे देखेंगे, चलिए x का मान निकालते हैं। यहाँ पे पाया एक पाला खींच देते हैं। अब यहाँ पे लिखेंगे इस y का मान, ठीक है, तो लिखेंगे y का मान समीकरण किसमें रखेंगे, दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर। अब इस y का मान समीकरण दो में रख लेंगे, तो समीकरण दो हमारा क्या है, यहाँ पे देख लेते हैं। समीकरण हमारा दो क्या है, ये है, ठीक, ये हमारा समीकरण दो है। तो चलिए लिखते हैं x प्लस टू वाई बराबर तीन। यहाँ पे लिखेंगे x प्लस टू वाई बराबर तीन, ठीक, यही हमारा x प्लस टू वाई बराबर तीन, ये समीकरण हमारा दो है यहाँ पे, ठीक। चलिए इसे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे x प्लस दो, इस y का मान कितना है, यहाँ पे हमने निकाला एक निकाला है, तो ठीक है, यहाँ पे दो y का गुणांक है तो टू इंटू एक बराबर तीन, ठीक। अब यहाँ पे x बराबर क्या हो जाएगा, <clears throat> दो का एक में गुणा हो जाएगा, <clears throat> दो का एक में गुणा हो जाएगा, दो एक का दो हो जाएगा, ठीक। अभी यहाँ पे प्लस रहेगा, x प्लस दो का एक में गुणा हो जाएगा तो दो हो जाएगा बराबर तीन, ठीक। अब x बराबर हमें क्या मिलेगा, ये तीन है तो तीन रहेगा, और a प्लस दो है जो बराबर के इस तरफ जाएगा तो माइनस दो हो जाएगा। फिर x बराबर हमें कितना प्राप्त हुआ, तीन में से दो को घटा दिया तो हमें एक प्राप्त हुआ। ये हमारा क्या निकल गया दोस्तों, ये हमारा x का मान निकल गया, ठीक।
ये हमारा y बराबर एक और x बराबर भी एक आया। ठीक है, इस तरह से हम सवाल को सॉल्व करेंगे दोस्तों। ये हमारा प्रश्न नंबर दूसरे का तीसरा सवाल रहा। ठीक है, अब इसी तरह से हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सवाल के साथ, सवाल नंबर तीन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।